हाय हाय एवरीवन, कैसे हो आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, एक बार फिर से mamtavlogs में स्वागत है आप लोगों का। बने रहिएगा हमारे ब्लॉग के साथ। और मेरा ये ब्लॉग है सुबह का, मॉर्निंग का मेरा ब्लॉग है। तो सुबह की गुड मॉर्निंग, राधे राधे, जय श्री कृष्णा। और देखिए मैंने सुबह तो सबसे पहले तो मैंने झाड़ू पोंछा मेरा हो गया था और मैंने गर्म पानी किया था अपने लिए, एक गिलास गर्म पानी पिया है। उसके बाद मैंने चाय बनने के लिए रख दी है। तो यहाँ पर जब तक चाय बनेगी तब तक मैं बच्चों के लिए मैंने बादाम डाले थे वो छील के रख देती हूँ और बच्चों को दे दूँगी। बच्चे अभी जगे नहीं हैं, सो रहे हैं, तो छील के रख देती हूँ। और चाय मैंने बना ली है अपनी, मैं तो अभी पीऊँगी क्योंकि सर्दी बहुत ज़्यादा हो रही है। तो देखिए फ्रेंड्स, आप लोग भी बने रहिएगा हमारे ब्लॉग के साथ, ब्लॉग मेरा पूरा देखिएगा। और देखिए ये मॉर्निंग टी मेरी तैयार है और ब्लॉग मेरा और आगे मुझे अभी आज बहुत काम करना है। बच्चे अभी सो रहे, देखती हूँ बच्चे अगर जग जाएंगे तो बच्चों को भी दे दूँगी। मैंने बच्चों की रख तो दी है, देखिए जगा रही हूँ बच्चों को, पर बच्चे नहीं जग रहे हैं। ये आराध्या तो उठ गई है, आराध्या को मैं अभी कपड़े पहनाती हूँ क्योंकि सर्दी बहुत ज़्यादा हो रही है। ये देखिए टोपा भी नहीं लगा है सिर पर। और देखिए ये अभी मैं गर्म कपड़े लेकर आती हूँ। आराध्या उठो जल्दी फटाफट, और मैं कप, गर्म कपड़े दे देती हूँ इसे। स्वेटर भी निकाल दिया था, गर्मी लग रही थी इसे रात को, इस वजह से, क्योंकि रूम हीटर चल जाता है रात को तो गर्मी सी हो जाती है, इस वजह से कपड़े भी उसने नहीं पहने, हल्के कपड़े पहने हैं। तो देखिए मैंने बच्चों को उठा दिया है, ये थोड़ी देर में उठेंगे। और मैंने अभी पेस्ट भी नहीं किया है, तो मैं पहले तो कर लेती हूँ अपना पेस्ट, उसके बाद चाय मेरी तैयार रखी है, उसके बाद पीऊँगी चाय। और बच्चे भी तब तक उठ जाएंगे, बच्चों के साथ पी पीऊँगी। और उसके बाद और भी मुझे काम है बहुत ज़्यादा, आज मुझे गेहूँ और साफ़ करने हैं तो वो भी मैं आज करूँगी। तो देखिए मैंने बच्चों को चाय दे दी और मैंने चाय पी ली है। और यहाँ पर मेरे गेहूँ साफ़ होने के लिए रखे थे, धुले हुए रखे हैं, तो मैं सोच रही हूँ कुछ ज़्यादा है नहीं इसमें, तो गेहूँ साफ़ कर लेती हूँ। उसके बाद खाना पीना बनाऊँगी, जो भी है वो बाद में करूँगी। और तो देखिए यहाँ पर आराध्या थी, आराध्या बार बार कह रही थी मम्मी बिस्किट कहाँ रखे हैं, तो मैंने उसे बता दिए हैं कि बिस्किट ले लो, रखे हैं। अब देखती हूँ ले लेती है तो ठीक, नहीं तो मुझे ही जाना पड़ेगा। और देखिए यहाँ पर मैं गेहूँ कर रही हूँ साफ़, और सर्दी का मौसम है, वैसे भी ज़्यादा खाना खप जाता है तो गेहूँ भी ख़त्म, वो सॉरी आटा ख़त्म हो गया है, तो मैं इस वजह से सुबह ही इसमें लग गई।
मम्मा
हम्म
नहीं मिल रहा है।
नहीं मिल रहे, वहीं रखे हैं डिब्बे में।
डिब्बे में?
हाँ।
कौन से वाले?
वही वाइट कलर वाले डिब्बे में।
अच्छा मिल गए मिल गए।
तो देखिए यहाँ पर वो मेरा मेरे गेहूँ साफ़ हो रहे हैं और आराध्या को बिस्किट नहीं मिल रहे थे, उसे मैंने बता दिए हैं, वहाँ रखे हैं, ले लो जाके। और मैंने थोड़ा सा डांट भी दिया। और देखिए ये मेरा जो है, ये फिर मेरा ये ब्लॉग है दिन का, ये दोपहर दो तीन बजे के टाइम का है, जब धूप निकल आई थी। आज तीन चार बजे, दो तीन ढाई बजे धूप निकल आई थी, उसके बाद का मेरा ये ब्लॉग है, क्योंकि मुझे लड्डू भी बनाने थे। तो देखिए यहाँ पर मैं बना रही हूँ लड्डू। और ये देखिए आप लोग भी बने रहिएगा हमारे ब्लॉग के साथ, ब्लॉग मेरा पूरा देखिएगा। और ब्लॉग मेरा अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कमेंट करके कि आपको मेरा ब्लॉग कैसा लग रहा है। और ब्लॉग आप लोग पूरा देखिएगा तभी पता चलेगा। तो देखिए यहाँ पर मैं बना रही हूँ लड्डू और बना के रख दूँगी, उसके बाद शाम का खाना पीना बनाऊँगी। अभी तो काफ़ी टाइम है, अभी तो तीन बजे हैं, तीन साढ़े तीन बज रहे हैं। तो देखिए फ्रेंड्स आप लोग भी बने रहिएगा हमारे ब्लॉग के साथ, ब्लॉग मेरा पूरा देखिएगा। अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा मेरा ये ब्लॉग आप लोगों को कैसा लग रहा है। तो देखिए यहाँ पर मेरे आराध्या भी बनाने बनवाने जा रही है, कह रही है मम्मा मैं भी बनाऊंगी आपके साथ। तो देखिए यहाँ पर आराध्या गरी कद्दूकस कर रही है और मैंने तिली चिटका ली थी, तिली भी डाल दी है इसमें। और गरी आराध्या ने तब तक कद्दूकस करके, ये देखिए आराध्या बहुत काम कराती है, बहुत हेल्प करती है हमारी, आराध्या करेगी। और आयुष डिब्बा लेके आ गया था कि मम्मा इसमें रखना। सभी बच्चे हमारी हेल्प कराते हैं बहुत ज़्यादा। तो देखिए आप लोग भी बने रहिएगा हमारे ब्लॉग के साथ, ब्लॉग मेरा पूरा देखिएगा। ये देखिए बनने लगे। तो देखिए आज के दिन किस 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 के घर पे लड्डू बन गए हैं कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और हमारे यूट्यूब फैमिली का स्वागत है, आप लोग भी आ जाइएगा। हमारे तिल के लड्डू तैयार हैं बनके और आप लोग भी आ जाइएगा, किसे किसे खाने हैं तिल के लड्डू। तो देखिए यहाँ पर वो।
ये तो खोया और बूरे के हैं और उसमें गरी तिल वगैरह मिला दिए हैं मैंने और जो चावल के हैं वो अभी मैं फिर दोबारा से बनाऊंगी क्योंकि मिक्सी मेरी ख़राब हो गई थी। फिर मैंने बूरा मंगाया है, बूरे के बना दिए, मिक्सी सही नहीं हुई, आज दुकान बंद थी, आज मिक्सी सही नहीं हो पाई है तो मैं मिक्सी पहले सही कराऊंगी क्योंकि पिसा पीस आटा पीसने के लिए पीस तो लिया था मैंने, जब उसे भूना तो वो मोटा हो गया था, मोटा सा लग रहा था, एक बार फिर पीसना पड़ेगा, इस वजह से फिर मैंने ये बना दिए हैं। तो देखिए आप लोगों को हमारे लड्डू किस किस को पसंद आए तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कमेंट करके कि। तो देखिए आज का ब्लॉग आप लोगों को कैसा लगा है, आप लोग कमेंट ज़रूर करिएगा, कमेंट करके बता सकते हो कि आज का ब्लॉग जो है ना आप लोगों को कैसा लगा है। और आज मैंने आ, कल शाम से मेरा ब्लॉग ये जो था ना कल शाम से चल रहा है, हाँ सॉरी शाम से नहीं, आज सुबह ही से मैंने स्टार्ट किया था, सुबह मॉर्निंग से, बीच बीच में मैंने रोक दिया था जब भी। और मेरा ब्लॉग मैंने सोचा कि ब्लॉग तो काफ़ी बड़ा था, फिर मैंने सोचा कि आठ मिनट का हो गया है, आठ मिनट बत्तीस सेकंड का हो गया है, तो मैंने सोचा अब इतना ही रखती हूँ क्योंकि ज़्यादा बड़ा हो जाता है फिर आप लोगों आप लोग कहते हो कि बहुत ज़्यादा बड़ा फिर नहीं देखते हो आप लोग, तो इस वजह से मैंने साढ़े आठ मिनट का रखा है। और देखिए मैंने एक स्वेटर भी बनाया था, वो मैं दिखाती हूँ आपको। ये देखिए मैंने स्वेटर बनाया था और ये मैंने अभी सिलाई नहीं करी है, सिलाई करूँगी तो उसके बाद तैयार होगा तब आपको दिखाऊंगी। तो देखिए ये सिलने के लिए है, तो देखिए यहाँ पर, और आप लोग कहोगे कि इनको ठंड नहीं लग रही, तो देखिए रूम हीटर चल रहा है इस वजह से।